हम लोग अभी बात करने वाले हैं tuple से रिलेटेड index method के बारे में। इस मेथड की मदद से हम लोग किसी पर्टिकुलर value का फर्स्ट ऑकरेंस इंडेक्स पा सकते हैं अपने tuple के अंदर। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं ये जानना चाहता हूं कि कोई पर्टिकुलर एलिमेंट मेरे tuple में फर्स्ट कहां ऑकर हुआ है, तो मैं इस मेथड का इस्तेमाल कर सकता हूं, राइट।
तो हमारे सामने ये जो tuple है ये बिल्कुल रेडी है।
ठीक है, सिंपल है। एंड uh, हम लोग क्या करेंगे, हम लोग डायरेक्टली index method का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो index method में हमें क्या करना होगा, देखो हम लोगों को सीधा सीधा index method को एक value देनी है और वो हमें बताएगा कि ये जो पर्टिकुलर value है वो आपके tuple में पहली बार कब ऑकर हुआ है, कौन से इंडेक्स पे ऑकर हुआ है, वो उसका इंडेक्स रिटर्न करेगा। सिंपल है ना, दैट्स इट। तो हम लोग सीधा सीधा कर लेते हैं। हमें इस tuple में से, ये वाला जो tuple है इसका रेफरेंस वेरिएबल हमने दे दिया, तो हमें इस tuple में से इंडेक्स चाहिए कौन सी value का, मान लेते हैं हम लोग 29 का चाहिए, ठीक है, सिंपल है। देखो ये आपको बता रहा है it returns the first index of value, right, so simple. आप लोग यहां पर देख सकते हो कि पहले ये कहां ऑकर हुआ है, ठीक है। फर्स्टली ये ऑकर हुआ है इंडेक्स नंबर 4 पे, राइट, because 0 से स्टार्ट होता है तो 0 1 2 3 एंड 4, दैट्स इट, राइट। तो इंडेक्स नंबर 4 पे हमारे पास में ये tuple का ये जो एलिमेंट है 29 वो है, राइट, सिंपल है। तो हमें यहाँ पर ये जो है इंटीजर रिटर्न करने वाला है, you can hover over it, right, this is returning an integer. तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, इसको ना प्रिंट कर देते हैं डायरेक्ट इसकी value को। आप लोग चाहो तो कोई स्टोर कर सकते हो, बट हम लोग यहाँ पे आउटपुट देखना चाहते हैं तो दैट्स वाई हम लोग प्रिंट कर लेंगे। तो टर्मिनल लेकर के आते हैं एंड आउटपुट देखते हैं। तो यहाँ पर हम लोग प्रोग्राम को सिंपली रन करेंगे by typing python understand tuple dot P Y, okay. And आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मुझे ये इंडेक्स दे रहा है 29 का, जो कि है 4, right, and that makes sense. 31 का अगर करता हूं तो देखो, ठीक है, अब वैसे ये जो एलिमेंट्स है ये एक ही की बार ऑकर हो रहे हैं, ठीक है, देखो यहाँ पर 5 दे रहा है, राइट। अब मान लेते हैं कि मैं यहाँ पर ना 29 और कुछ बार यहाँ पे कर देता हूँ, ठीक है, more a couple of times, that's it, ठीक है। तो अब अगर मैं फिर से करता हूँ यहाँ पे कि मुझे 29 का इंडेक्स चाहिए फ्रॉम दिस पर्टिकुलर tuple, तो वो मुझे क्या देगा, वो मुझे देगा फर्स्ट ऑकरेंस इंडेक्स, मतलब वो इंडेक्स जहां पे 29 ये एलिमेंट फर्स्ट ऑकर हुआ है, मतलब यही 4 ही आंसर मिलने वाला है फिर से, राइट। अगर मान लेते हैं यहाँ पर 29 आ गया, ठीक है, यहाँ पर 29 आ गया, तो देखो 1 आंसर मिलेगा, because this is the index जहां पर ये जो एलिमेंट है 29 ये ऑकर हुआ है, right, first occurrence, first occurrence, right, वो आपको मिलेगा। तो जब भी आप लोगों को ऐसी सिचुएशन आती है, ऐसी जरूरत पड़ती है कि आप लोगों को आपके tuple में से किसी एलिमेंट का फर्स्ट ऑकरेंस इंडेक्स चाहिए, तो आप लोग यहाँ पे index method का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। अब एक सवाल आ रहा होगा कि यार हम अगर कोई ऐसा एलिमेंट देते हैं यहाँ पर index method को जो कि हमारे tuple में है ही नहीं, तो क्या होगा, राइट। अब मान लेते हैं यहाँ पर मैं इसको 100 देता हूँ, बिकॉज 100 यहाँ पर मेरे इस tuple में है ही नहीं, राइट। तो ऐसे कंडीशन में मुझे यहाँ पर एरर मिलेगा, राइट। देखते हैं यहाँ पर टर्मिनल को पहले क्लियर कर देते हैं एंड यहाँ पर फिर से रन करने पे हमें यहाँ पर वैल्यू एरर मिल रहा है कि ये एलिमेंट tuple में नहीं है, दैट्स इट, राइट। तो इसी तरह आप लोग यहाँ पर tuple में किसी एलिमेंट का फर्स्ट ऑकरेंस इंडेक्स पा सकते हो index method की मदद से। बट ध्यान में रखना, अगर वो एलिमेंट आपके tuple में नहीं है तो आपको एरर आएगा।